नमस्कार, चर्चा में आपका स्वागत है। मैं हूँ विकास सिंह। कोरोना संक्रमण ने देश में सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। इस बार इतनी तेजी से संक्रमण फैल रहा है कि अब तक एक लाख से ज्यादा केस कल के दिन ही दर्ज किए गए। अगर हम पिछले साल की बात करते हैं तो 17 सितंबर के दिन पीक था, तब सत्तानबे हजार से ज्यादा केस दर्ज किए गए थे। आखिर इस बार संक्रमण की गति क्यों ज्यादा है? क्या कुछ एहतियात की जरूरत है? टीकाकरण भी शुरू हो चुका है, टीकाकरण क्यों जरूरी है? इन सब विषयों पर हम आज चर्चा करेंगे। चर्चा में जो हमारे साथ खास मेहमान हैं उनका हम आपसे परिचय करा देते हैं। हमारे साथ हैं डॉक्टर राजीव लोचन जी, निदेशक बलरामपुर अस्पताल, और डॉक्टर एन बी सिंह हैं सिविल हॉस्पिटल से और टीकाकरण प्रभारी हैं वहां पर। दोनों लोगों का चर्चा में स्वागत है। सबसे पहले डॉक्टर लोचन जी, बहुत तेजी से गति पकड़े हुए हैं।
जी।
मात्र अगर हम देखें तो 25 दिनों में बीस हजार से एक लाख का आंकड़ा प्रतिदिन मैं संख्या बता रहा हूं जो कोविड देश में आ रही है संख्या। और अपने उत्तर प्रदेश की अगर बात करते हैं तो आज ही पांच हजार से ज्यादा संक्रमण के मामले सामने आए हैं, जो तकरीबन कल तीन हजार नौ सौ निन्यानबे के तकरीबन थे। सर, डे बाय डे संख्या बढ़ती जा रही है। अब पहले चरण और इस दूसरे दौर का कोरोना, सर ये तेजी क्यों है ऐसा?
देखिए, पिछली बार बहुत हाई स्तर पे इसको लिया गया था, जनता में बहुत बड़ा भय भी था, बहुत लोग घरों के अंदर थे, लॉकडाउन लगा था, इस कारण वो संक्रमण उतना तेजी से नहीं फैला था, बहुत धीमे धीमे फैला था। इस बार तो मैं देख रहा हूँ कि हम लोग शायद तैयारी भी नहीं कर पा रहे हैं, इतनी तेजी से बढ़ रहा है। दस दिन पहले ही एक दो मरीज आ रहे थे, एकदम से अब बीस तीस पचास साठ मरीज मेरे चिकित्सालय में खुद आ रहे हैं पॉजिटिव। तो एक तो लोगों में भय नहीं है, दूसरा मास्क वगैरह का प्रयोग अभी भी बहुत कम लोग कर रहे हैं, शादी वगैरह के कार्यक्रम भी हो रहे हैं, इन सब कारणों से तेजी से बढ़ रहा है। और मैं ये नहीं कहूँगा कि कोई नया स्ट्रेन आया है, स्ट्रेन वही है, पुराना वाला ही स्ट्रेन है, मगर शायद उसने कुछ और लर्न कर लिया हो। ये बहुत बाद में जब हम लोग चर्चा करेंगे, जब और इन्वेस्टिगेशंस होंगे वायरस पे, तो मालूम पड़ेगा कि इसकी जो इन्फेक्टिविटी है क्या वो बढ़ गई है। मगर एक बात तो है कि स्ट्रेन वही है, स्ट्रेन कोई दूसरा स्ट्रेन यूरोप से या ब्राज़ील से यहाँ पे नहीं आया है, मगर ये अवश्य है कि बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। मगर साथ साथ ये भी है कि बहुत सारे लोगों को बहुत हल्का असर कर रहा है। पॉजिटिव ज़रूर हैं, मगर सीरियस कम लोग हो रहे हैं। सीरियस खाली वो लोग हो रहे हैं जो पुराने लंग की बीमारी है, पुरानी लिवर की बीमारी है, पुरानी किडनी की बीमारी है, हार्ट की बीमारी है, बहुत सीवियरली अनीमिक हैं, इस तरह के लोग सीरियस हो रहे हैं या 80 के ऊपर की उम्र के लोग हैं तो वो लोग सीरियस हो रहे हैं। बाकी ज़्यादा लोग जो यंग हैं, जिन्होंने वैक्सीन करा रखी है, वो सब कोई सीरियस नहीं हो रहे। जैसे मेरे चिकित्सालय में पाँच छः अधिकारीगण पॉजिटिव हैं इस समय, मगर सब इस तरह से हैं, हाँ डॉक्टर साहब थोड़ा जुकाम लग रहा है, थोड़ी खांसी हो रही है, मगर टेस्ट में पॉजिटिव आए हैं तो क्वारंटाइंड है, अपने घर पर हैं और सात आठ दिन में वो लौट के आ जाएँगे।
बिल्कुल, हमारी सरकारों ने लगातार प्रचार किया, प्रसार किया, इसका इस बात को जागरूक लोगों को किया कि आप लोग सावधानी बरतते रहें। हालाँकि हम लोग केस काफ़ी हमारे यहाँ कम हो गए थे, लेकिन उसके बाद भी कुछ लोगों ने लापरवाही की, निसंदेह उसी का परिणाम है ये गति बढ़ रही है। डॉक्टर सिंह, किस तरीके से देखते हैं इस बार जो केस आ रहे हैं, ये किस तरीके के केस हैं, सीरियस ज़्यादा रहते हैं, किस तरीके की उम्र है, और क्या उन लोगों को भी कोरोना, जिन लोगों को पिछली बार हुआ था उन लोगों को भी एक कोविड फिर से पकड़ रहा है?
देखिए विकास जी, इस बार का जो नया जो आया है बीमारी, उसी का रिपरकशन है। हम लोगों ने लापरवाही किया, सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क वगैरह लगाना, अपना हम लोगों ने उसको लगाना भूल गए थे, प्रयोग में लाना भूल गए थे। ये जो अभी बीमारी का जो चल रहा है, इसमें दो तीन तरह के आ रहे हैं। पिछली बार तो जो हो रहा था उसमें सांस, खांसी, गले में खराश, केवल यही तीन चार सिम्टम लेके आ, आते थे, फीवर। लेकिन इस बार का जो आ रहे हैं बीमारी, उसमें सांस जरूरी नहीं है कि है कि फूल रही है, लू पतली टट्टी, मोशन, बदन दर्द, वीकनेस, ये सब बीमारी लेके आते हैं। उनका जाँच कराने पे, वो आरटीपीसीआर कराने पे कोरोना पॉजिटिव आते हैं। तो बीमारी अपने का प्रेजेंटेशन उसका इस बार बदला हुआ है। और जो लोग आ रहे हैं उनमें फेफड़े में इन्फेक्शन, बायलेटरल वायरल निमोनिया जैसा पिक्चर एक्सरे में दिखता है, लेकिन उनके सिम्टम जो हैं बिल्कुल निमोनिया जैसा प्रेजेंटेशन, उनको जो एस पी ओ टू वगैरह 90 से ऊपर रहेगी, वाइटल्स वगैरह, ब्लड प्रेशर वगैरह करीब करीब सामान्य से थोड़ा बहुत ही कम होते हैं। तो सीवियरिटी हम कहेंगे, इसका कहने मतलब कि सीवियरिटी कम है इस बार अभी तक। सीवियरिटी उन लोगों में ज़्यादा है जो पहले से फेफड़े की बीमारी से ग्रसित हैं या अन्य जो हार्ट की बीमारी है या लीवर में सीवियर लीवर फेल किया हुआ है, ऐसे लोगों को ये इस बार की ज़्यादा दिक्कत परेशानी हो रही है।
जी बिल्कुल। डॉक्टर लोचन जी, अगर हम पिछली बार की बात करें तो आप लोगों ने ही एडवाइस किया था कि अगर हल्के फुल्के अगर आपको लगता है कि हम निकल रहे हैं बाहर तो आइवरमेक्टिन का यूज़ करें, तमाम सारी बातें बताई गई थी। क्या वो सारी चीज़ें आज भी उतनी ही कारगर है? हमको उन उपायों के साथ आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि बचाना तो अपने आप को स्वयं पड़ेगा। आप, आप अगर बाजार में निकलते हैं, बाहर जाते हैं, घर के बाहर जाते हैं, तो लोग तो उतना एहतियात नहीं बरत रहे हैं जितना होना चाहिए इस बीमारी में।
देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा, इसमें कोई फ़र्क नहीं है। जैसा हम पिछली बार कर रहे थे वही हम इस बार कर रहे हैं। अगर हमें लगा कि हमारे घर के बगल में एक व्यक्ति को हो रहा है या हमारे घर के अंदर दूसरे व्यक्ति को हो रहा है, तो हमें आइवरमेक्टिन लेनी है, हमें एजिथ्रोमाइसिन भी लेनी है, इसमें कोई शक नहीं है। आइवरमेक्टिन प्रिवेंट करती है, इसलिए वो लेना है और डिस्टेंसिंग तो बना के रखना है। और बाहर निकलने में जैसा आपने कहा बहुत ज़्यादा आवश्यक है कि आप मास्क लगाएं और सबसे ज़रूरी बात है बिना बात बाहर ना निकलें।
जी।
अब जैसे मान लीजिए लगा कि साहब चलें एक मोबाइल ले आए, तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं, मोबाइल आप दो महीने बाद भी ले सकते हो। या कुछ और ऐसा काम कराएं कि साहब घूम आए, चलो आइसक्रीम खाए आए। हाँ, अगर आपको घर की सब्जी लेने जानी है, आप जाइए, एक हफ्ते की सब्जी इकट्ठे ले आइए, ताकि फिर आपको दोबारा ना निकलना पड़े। तो ये चीज़ें अगर हम ध्यान रखेंगे, जो हमने पिछली बार किया था उसी को अगर हम रिपीट करते रहेंगे तो हम इसमें हंड्रेड परसेंट सक्सेस पाएंगे, इसमें कोई शक नहीं है।
सर, मार्च से अप्रैल के महीने में हम प्रवेश किए हैं। सर, एक मौसम का बदलाव है, आमतौर पे देखा जाता है कि शरीर का जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है इस समय थोड़ी सी कमजोर होती है और बीमारी जल्दी पकड़ती है। कोरोना के पकड़ने का ये भी एक कारण हो सकता है।
देखिए, कारण तो वायरल डिजीजेज इस मौसम में होती हैं, क्योंकि जिसे हम लोग कहते हैं ना मौसम का बदलाव, तो ठंड में स्वेटर पहन रहा था, अचानक उसे लगा गर्मी लग रही है, स्वेटर उतार दिया उसने, पहले जुकाम हो जाया करता था। तो मुझे लगता है भविष्य में कोरोना भी ऐसा ही हो जाएगा कि साहब जुकाम हो गया थोड़ा सा, मगर क्योंकि एक बात और मैं कहूंगा, इस बीच में हमारी टेस्ट करने की क्षमता बहुत बड़ी है, इसलिए भी नंबर ज्यादा है। आज हम बड़े आराम से टेस्ट, जब हम पिछले साल की बात करें, आज के दिन हम 200 से 300 टेस्ट कर रहे थे, आज हम 1500 से 2000 टेस्ट कर रहे हैं बलरामपुर में।
जी जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। और पूरे प्रदेश में लगभग एक लाख उन्यासी हजार चार सौ सत्रह टेस्ट बीते चौबीस घंटों में किए गए हैं।
हो रहे हैं।
ये जो आज का सरकारी आंकड़ा है सर।
ये संख्या बहुत बढ़ी है टेस्ट की संख्या, तो जितने हम ज्यादा टेस्ट करेंगे उतने कहीं ना कहीं हमें पॉजिटिव पकड़ में आएंगे। और अभी तो अब बहुत तेजी से सारे का आदेश हो गया है कि जितने मरीज हमारे पास ओपीडी में आएंगे सबका हम एंटीजन टेस्ट करेंगे, वो हमने शुरू कर दिया है। तो ये संख्या और बढ़ेगी, क्योंकि जब एंटीजन टेस्ट होंगे सारे के सारे लोगों के, अब हमारी छह से सात हजार ओपीडी का अटेंडेंस है अभी भी, उन सबका हम कल से एंटीजन टेस्ट शुरू करेंगे, उसमें कुछ ना कुछ तो मिलेंगे, तो वो संख्या आंकड़ों को बढ़ाएगी। मगर वो ये नहीं कि डिजीज बढ़ी, वो आंकड़े हमारे बढ़े क्योंकि हमने उसको खोजा ज्यादा है। मगर जितना ज्यादा हम खोजेंगे उतना जल्दी हम उस पर कंट्रोल पा लेंगे।
बिल्कुल। डॉक्टर सिंह, टेस्टिंग और ट्रेसिंग, ट्रीटमेंट बहुत ही महत्व रखता है इस बीमारी को नियंत्रित करने के लिए।
जी जी।
किस तरीके से आप देखते हैं ये प्लानिंग? सरकार ने अब कुछ गाइडलाइन नई जारी की है कि अब आप 50 परसेंट से ज़्यादा किसी समारोह में शामिल नहीं कर सकते हैं, लोगों को अपने कार्यालय में स्टाफ भी घटाइए, इन सब चीज़ों की एक बार फिर से ज़रूरत पड़ रही है अब आपको।
जी, ये बहुत अच्छा वो है कि अगर भीड़ कम होएगी, तो अगर प्रॉपर डिस्टेंसिंग करके रखेंगे तो स्प्रेड अब कम होगा। ये अच्छा वो प्लान है। थोड़ा सा पहले हम लोग और कर सकते हैं इसको कि जैसे गैदरिंग हो रही है जहाँ भी कुछ समय के लिए उसको हम पब्लिक को चाहिए कि भाई शादी ब्याह में कम से कम नंबर लाएं या जो फंक्शन वगैरह हो रहे हैं, भाई जिंदा रहना जरूरी है। फंक्शन तो हम एक कुछ लोग एंजॉय करें, अगले साल भी हम करना संभव है।
जी।
तो नंबर ऑफ जो पार्टिसिपेंट को हम अगर कम से कम करते हैं, ये अच्छी बात होगी कि हम उसको स्प्रेड रोकना संभव है, कम करना संभव है। इमीडिएटली पूरा बंद करना तो संभव नहीं है, हम कर कम करना संभव है। जहाँ पे हमें 200-300 लोग जो इकट्ठा कर रहे हैं, वहाँ पे 50 लोग ही इकट्ठा करें, जिससे लोगों के बीच में स्पेसिंग होगा। तो ये बहुत अच्छा कदम होगा कि लोग कम स्वयं जागरूक हों, कम से कम भीड़ आए, लोगों को बोलें भाई आप स्वस्थ रहो, अगले साल या जब हम ये फेज ओवर होगा तो हम आके मिले, मिलेंगे।
डॉक्टर सिंह, जब दोबारा अगर इस प्रकोप को बढ़ते हुए हम देख रहे हैं, पहले और दूसरे बार में जो अंतर होता है, आमतौर पे वायरस में क्या अंतर आ जाता है ऐसे में? अगर हम अपने अन्य वायरसों का इतिहास देखें अगर, तो क्या फर्क रहता है ऐसे में, हम क्या देखते हैं?
देखिए विकास जी, ये वायरस का नेचर होता है, जब नी बार वो प्रोलिफरेट करता है वो में थोड़ा बहुत म्यूटेशन होता ही होता है, बायोलॉजिकल फिनोमेना है।
म्यूटेशन।
वो म्यूटेशन पॉजिटिव वे में भी होना संभव है और निगेटिव वे में भी होना संभव है। अगर वो पॉजिटिव वे में हो रहा है तो उसकी जो स्ट्रेन मतलब पॉजिटिव को लीथेलिटी कम हो रही है या उसकी सिवियरिटी कम हो रही है, ये उसको क्योंकि म्यूटेशन तो होना होना पक्का है, वो हम रोकना संभव नहीं है। वो हम लोग जैसे इस बार के वाले में कुछ म्यूटेशन में हुआ है कि वो उसका स्प्रेड ज़्यादा हो रहा है, स्प्रेड बड़ी तेज़ी से हो रहा है, लेकिन इसमें सीवियरिटी कम है। इस बार के जो स्ट्रेन में सीवियरिटी कम है, अगले आने वाले समय में स्प्रेड हो सकता है और कम हो जाए, सीवियरिटी भी कम हो जाए। वो जैसे जैसे डिपेंड ऑन the mutation जैसे होगा उसके जेनेटिक स्ट्रक्चर में, उस तरह से उसके करेक्टर में भी चेंज होने हैं।
जी बिल्कुल। डॉक्टर लोचन जी, वायरस के जब शुरुआत में आया था हम लोगों ने उत्तर प्रदेश में आपने भी जिसका ज़िक्र किया कि हमारे पास टेस्टिंग की क्षमता नहीं थी, धीरे धीरे हम कहाँ पहुँच गए। ज़ीरो से हम आज एक लाख उनहत्तर हज़ार से ऊपर आ चुके हैं और मुख्यमंत्री लगातार ये निर्देश दे रहे हैं कि प्रदेश में ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टिंग कराई जाए। लेकिन अब हम बात करते हैं, ट्रैकिंग तो हो ही रही है लगातार कि पर एक संक्रमण पर 25 लोगों का टेस्ट बोला गया है सरकार की तरफ़ से। तो ऐसे में ट्रीटमेंट को लेकर आप लोगों के समक्ष क्या कुछ चुनौतियाँ हैं? क्योंकि जब कोविड शुरू शुरू में आया था, चीज़ें आप सभी के लिए पूरे जो है कह रहे हैं स्वास्थ्य जगत के लिए अननोन थी, अब हम उसको एक साल देख चुके हैं। तो अब आपके समक्ष क्या कुछ चुनौतियाँ हैं जब इतनी संख्या में मरीज डेली डेली आ रहे हैं?
देखिए, चुनौती तो बहुत बड़ी है, मगर हमने चीज़ों का संज्ञान लिया है, उसके बारे में जगह जगह लोगों ने काम किया है और इसको कैसे फाइट किया जाए इस पे अच्छा खासा काम हो चुका है। जैसे आपने अभी पूछा था कि हम आइवरमेक्टिन दे रहे हैं और एजिथ्रोमाइसिन या डॉक्सीसाइक्लिन दे रहे हैं, जहाँ थोड़ी सीवियरिटी बढ़ती है तो तुरंत कॉर्टिसोन देते हैं, और बढ़ती है तो संग में हम एंटीवायरल दवाइयाँ, रेमडेसिविर है, फ्लेविपिराविर है, ये सब दे रहे हैं और इनसे हम काफ़ी हद तक चीज़ों पे कंट्रोल कर ले रहे हैं।
जी।
और इन सब चीज़ों की उपलब्धता सरकार ने बहुत अच्छी कर रखी है। हम कहीं भी किसी भी अस्पताल में ये दवाइयाँ प्रचुर मात्रा में हमें उपलब्ध कराई गई हैं, ताकि हम जो अब जैसे हमारे अस्पताल में दो चार लोग पॉजिटिव आए, हमने फटाफट बाकी सब लोगों को आइवरमेक्टिन बंटवा दी, हमने सब लोग आइवरमेक्टिन खाइए, विटामिन डी खाना है, विटामिन सी खाना है, जिंक खाना है, और ये सब चीज़ें हमारे पास अब उपलब्ध हैं और इसकी नॉलेज हो गई है कि इन सबसे फर्क पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल। अब फर्क कुछ दिनों में नजर आने लगा है। हम पूरे प्रदेश में कहें और खासतौर से अपनी राजधानी लखनऊ की बात करते हैं सिंह साहब, तो गलियों में थोड़ी सी भीड़ मुख्य मार्गों पे कम आ गई है। तो एक घर से बाहर जब आदमी निकलता है तो आप उससे क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि ढेर सारे ऐसे भी लोग हैं जिन लोगों ने वैक्सीन लगाई है, उनको डोज के बाद भी उनको संक्रमण से ग्रसित हो गए हैं, तो ऐसे में कितना खतरा अभी बाकी है?
विकास जी के मैं तो कहना चाहूँगा, जैसे हम लोग घर से निकलते हैं तो अगर टू व्हीलर में है तो हेलमेट हम साथ लेते हैं, गाड़ी की चा, वो चाबी लेते हैं। अगर फोर व्हीलर है गाड़ी की चाबी प्लस और सीट बेल्ट बांधते हैं। उसी तरह घर से निकलते समय मास्क या नाक और मुँह पे कपड़े का रुमाल जरूर बांधें, पहली बात। दूसरी बात, जहाँ तक हम निकलना टाल सकते हैं तो टालें। अगर बहुत आवश्यक ना हो, जैसे सर ने बताया कि जब तक बहुत आवश्यक ना हो घर से बाहर निकले नहीं। तीसरी बात, अगर कुछ दिक्कत हो रही तो उसकी जाँच जरूर कराएँ, भागें नहीं, डरे नहीं, क्योंकि आपके डरने से आपके घर में छोटे बच्चे या बुजुर्ग रह रहे हैं, उनको खतरा होना संभव है।
तो कभी अगर कोई थोड़ी बहुत दिक्कत हो रही तो उसको जांच जरूर कराएं। सरकारी अस्पतालों में बहुत अच्छे से प्रचुर मात्रा में अच्छे से जांचें हो रही हैं और निःशुल्क हैं, तो उससे भागे नहीं। अगर कोई बात पॉजिटिव हो रहा है तो शासन का सहयोग करें, अपने गली मोहल्ले अन्य लोगों को जांच कराने में सरकार का मदद करें और अपनी समाज की मदद करें, केवल सरकार की ही नहीं, अपने समाज की भी मदद करें।
बिल्कुल, इस बीमारी की चेन को तोड़ने में आप मदद करेंगे तभी इस बीमारी पर रोक संभव है। डॉक्टर लोचन जी, टीकाकरण चल रहा है, कोविड का चल रहा है और आज जो पिछले 24 घंटों में पाँच लाख से ज़्यादा टीकाकरण किया गया है। टीकाकरण हम चाहेंगे आप हमारे दर्शकों को बताएं कि महत्वपूर्ण क्यों है, लेकिन अब अभी भी हम देख रहे हैं कहीं कहीं से कोई ना कोई ऐसा मैसेज आ जाता है कि लोग कहते हैं कि नहीं अभी वेट कर लेते हैं, इंतजार कर लेते हैं। कुछ लोगों की ये मंशा है, तो ऐसे लोगों को आप बताएं कि ये कितना महत्वपूर्ण है टीकाकरण, आप इसमें अपनी भागीदारी करें, लगाएं, स्वयं भी लगवाएं और औरों को भी लगवाएं।
देखिए, जो आपने कहा ना कि थोड़ा वेट कर लें, वो एक हफ्ते पहले था।
हम्म
आज लोग दौड़ रहे हैं कि मुझे टीका लगा दो, मुझे टीका लगा दो। जो संख्या हमारे चिकित्सालय में दस दिन पहले 200, 250, 300 थी, कल साढ़े पाँच सौ टीके लगे थे। हमें एडिशनल डोज मंगवानी पड़ी थी क्योंकि लोगों को अब लग रहा है कि हाँ ये फैल रहा है और ये भी लग रहा है कि टीका लगाने से फायदा है और टीका लगाने से कोई नुकसान नहीं है, ये हंड्रेड परसेंट प्रूव हो चुका है। लाखों लोग लगा चुके हैं, किसी को कोई समस्या नहीं हुई है। तो टीकाकरण के लिए लोग आगे आ रहे हैं, कोई समस्या नहीं है, अच्छे से करवा रहे हैं। खाली कंफ्यूजन लोगों को यह है, कोई कहता है साहब चार हफ्ते में लगवाएं कि छह हफ्ते में लगवाएं, बस यही कंफ्यूजन रह गया है। लगवाएं कि नहीं लगवाएं, ये कंफ्यूजन अब समाप्त हो चुका है। तो उसका प्रयोग करना चाहिए, जल्दी से जल्दी आएं, टीका लगवाएं ताकि दूसरा टीका आपको सही समय पे लग पाए। दोनों टीके जब लग जाएंगे उसके पंद्रह बीस दिन बाद आपको इम्यूनिटी पूरी आती है। इंपॉर्टेंट क्यों है जो आपने पूछा,
जी बिल्कुल, ये महत्वपूर्ण क्यों है टीका लगवाना?
क्यों है? अब जैसे कहीं कोई एक मोहल्ला है और उसमें बड़ी चोरियां होती हैं, तो आप क्या करेंगे भाई, पुलिस चौकी एक खोल दें और पुलिस चौकी जो है चोर को पकड़ेगी। इसका मतलब ये नहीं कि चोरी खत्म हो जाएगी, चोरी होगी मगर पुलिस वाला उस चोर को पकड़ लेगा, आपका माल बरामद हो जाएगा और आपका नुकसान नहीं होगा। इसी तरह से ये टीका है, एक तरह से पुलिसमैन हमने अपने अंदर का जगा लिया है जो जानता है कि ये वायरस बदमाश है, ये हमें नुकसान पहुंचाने वाला है, इसको पकड़ के एक तरफ कर देना है। आएगा वायरस अंदर, एंटीजन टेस्ट इसलिए पॉजिटिव आएगा क्योंकि वो वायरस आपके अंदर घुसा है, हमने उसको एंटीजन से पहचाना। मगर उस एंटीजन वाले वायरस को जो हमारा इम्यून सिस्टम है, जो हमने टीके से उगार कर लिया है, वो उसे पकड़ लेगा और एक तरफ साइडलाइन कर देगा, तो गंभीर बीमारी नहीं होगी।
गंभीर बीमारी नहीं होगी। गंभीर लोगों में जो गंभीर बीमारी से ग्रसित हैं, आपके अस्पताल में क्या कुछ व्यवस्थाएं की गई हैं सिंह साहब, और क्या कुछ आप समझते हैं कि उन लोगों को विशेष एहतियात बरतना चाहिए और अपना टीकाकरण जरूर कराना चाहिए जो लोग किसी न किसी बीमारी से ग्रसित हैं? क्योंकि आप यहाँ पर टीकाकरण का भी काम देख रहे हैं निरंतर, हमको लगता है जब 45 साल से उम्र की संख्या के लोगों का जब सरकार ने जब से लिया है तब से संख्या काफी तेजी से बढ़ी भी होगी आपके यहाँ भी।
जी जी जी। विकास जी, सबसे बड़ी बात है जो गंभीर बीमारी से पीड़ित हैं, 45 साल से ऊपर हैं, उनको तो हम लोग पहले एक महीना पहले से ही उनको वैक्सीनेट हम लोगों के यहाँ शुरू हो गया, वैक्सीनेशन शुरू हो गया। जैसे लीवर की बीमारी, किडनी की बीमारी, एच I V immuno compromised हैं, हार्ट की बीमारी है, ब्लड प्रेशर है, सी ओ पी डी है, इस तरह की जो बीमारियां हैं उनको 45 साल से ऊपर उनको हम लोग एक महीने पहले से वैक्सीनेट हम लोग करना शुरू हो गए हैं। अब तो हम लोगों को के यहाँ जो नया सरकार है, भारत सरकार ने गाइडलाइन दिशा निर्देश किए हैं, 45 साल से ऊपर कोई भी व्यक्ति भारत का नाग, नागरिक हो वैक्सीन करा सकता है, उसके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है।
जी।
अब केवल कोमार्बिड ही नहीं, हर पब्लिक, सामान्य जनता 45 साल से ऊपर जो भी है, वो फ्रंटलाइन वर्कर है, डॉक्टर है, व्यापारी है, पत्रकार बंधु हैं, बिजनेसमैन है,
मतलब जो भी 45 वर्ष से ऊपर है वो अपना वैक्सीनेशन करा सकता है।
बिल्कुल कर,
अगर आपके वैक्सीनेशन बूथ पे आते हैं या किसी बूथ पे जाते हैं तो वहां पर क्या चीजें उनको ले जानी पड़ती हैं, क्या कुछ प्रक्रिया है, समझना चाहेंगे हमारे दर्शक इसको।
हाँ, मैं विकास जी इस बारे में बहुत अच्छे से मैं बता रहा हूँ आपको। हमारे भारत सरकार ने दो रास्ते बनाए हैं। एक तो आपको कोविन टू पोर्टल पे घर से रजिस्टर्ड करा के आए, करा सकते हैं, या दूसरा अगर आप कोविन पोर्टल पे नहीं जाते हैं तो भारत सरकार ने आरोग्य सेतु ऐप लॉन्च किया हुआ है, उस पे भी रजिस्ट्रेशन आप करा सकते हैं। एक आरोग्य सेतु ऐप पे चार लोगों का रजिस्ट्रेशन एट वन टाइम हो सकता है। अगर आप ये दोनों जगहों पे रजिस्ट्रेशन आप नहीं करवा पाते हैं तो आप अपने नियर आसपास के कोई सरकारी हॉस्पिटल या प्राइवेट हॉस्पिटल में जहां पर वैक्सीनेशन हो रहा है वहां पे अपना Aadhaar card, voter ID card, driving licence, PAN card, ये सब, पासपोर्ट, ये सारी चीजें में से कोई भी एक चीज ले जाके अपना वहां पे रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं आप।
जी। जी बिल्कुल।
ऑन the spot भी कराना संभव है।
ऑन the spot भी अगर आप जा रहे हैं, आपके पास आधार कार्ड है तो आप अगर टीकाकरण बूथ पे जाएंगे तो आपका वैक्सीनेशन कर दिया जाएगा।
जी जी जी।
डॉक्टर राजू जी, एक बड़ी लोगों को समझने की जरूरत है और आप समझाएंगे तो जरूर समझेंगे कि क्यों कराएं अपना जांच। जांच आमतौर पे लोगों को डर अब भी लगता है, तो कितने दिन पे करानी चाहिए, किन आ, किस तरीके के आपके साथ हालात हों तब आपको जांच करानी चाहिए, कब कब करानी चाहिए और किन लोगों को खास तौर से?
देखिए, एक तो विषय ये है कि आपके अगल बगल, आपके मोहल्ले में, आपकी बिल्डिंग में, अगल बगल आपके परिवार में कहीं किसी को अगर पॉजिटिव आता है तो आपको जांच करानी चाहिए। सबसे पहली बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि अगर आपको जरा सा भी लगता है कि मुझे जुकाम है, खांसी है, तो अगर घर में कोई वृद्धजन है, घर में कोई दूसरी बीमारी से ग्रसित है, तो आप तुरंत जाके जाँच करा लें। या बहुत छोटे बच्चे हैं तो आप तुरंत जाके जाँच करा लें क्योंकि आपको हो सकता है जो ज़्यादा बीमारी ना हो खाली हल्का फुल्का जुकाम हो मगर अगर आप पॉजिटिव हैं तो आप सुपर स्प्रेडर हैं। आप उस व्यक्ति को दे देंगे जो उम्र दराज है जो छोटा बच्चा है जो बीमार है। अगर आप अपना पहले से जाँच करा लेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि आप पॉजिटिव हैं तो आप अपने को क्वारंटाइन कर लेंगे। हफ़्ते दस दिन में आप ठीक हो जाएँगे नेगेटिव हो जाएँगे तब आप फ्रीली घूम सकते हैं। तो वो सब लोग जो आपके निकट में हैं वो सब संक्रमित होने से बच जाएँगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये बहुत बड़ी बात।
बिल्कुल महत्वपूर्ण चीज़ें आपने बताई। सिंह साहब, टीकाकरण कराने के बाद भी सावधानी क्यों बरतने की ज़रूरत है? अगर दोनों डोज लग चुकी हैं उसके बाद भी।
विकास जी, ये बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने। टीकाकरण कराने के बाद भी हमें चारों सावधानियाँ बिल्कुल करनी है। टीकाकरण के बाद भी आपको मास्क ज़रूर लगाना है, हाथ का धुलते रहना साबुन से या सैनिटाइज करते रहना है, आपस में एक दो गज की दूरी ज़रूर बराबर बनाए रखना है और भीड़ भाड़ से बचना है। ये चारों एहतियात ज़रूर रखना है, क्योंकि ये जो वैक्सीनेशन है से आपको कोई भी वैक्सीन 100% इम्यूनिटी नहीं देती है। वो डिपेंड इम्यूनिटी किसमें कितना डेवलप होगा आपके बॉडी के अंदर का स्टेटस पे डिपेंड करेगा कि आपकी बॉडी की कैसा वो है, रचना है।
बिल्कुल। बिल्कुल, डॉक्टर राजू जी, बिल्कुल, टीकाकरण कराने के बाद आप एक कैरियर हैं, हो सकता है आपको कम प्रभाव हो, आप ठीक हो जाए, लेकिन आप जहाँ जाएँगे लोगों को संक्रमण ग्रसित कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा।
जी बिल्कुल जी।
तो टीकाकरण कराने में क्या कुछ ये सावधानियाँ बरतनी चाहिए और कितने दिनों तक किस तरीके से जीवन शैली रहनी चाहिए आपकी?
देखिए टीकाकरण कराते समय यदि आप संक्रमित नहीं है यानी कि आपको कोई बुखार नहीं है आपको कोई खांसी नहीं है कोई दिक्कत नहीं है तो आपको इस बात से नहीं डरने की ज़रूरत है कि आप दूसरे को संक्रमित कर देंगे। परंतु दूसरा व्यक्ति आपको संक्रमित कर सकता है जिसको है। तो उस समय आपको मास्क लगाना सैनिटाइजेशन करना अपने को थोड़ा दूरी बनाए रखना ये तो बहुत आवश्यक है।
सर, एक और चीज़ है, महत्वपूर्ण चीज़ है कि ढेर सारे ऐसे लोग हैं जिनको सर्दी, जुकाम, बुखार या कोई ऐसी शिकायत है, क्या ऐसे में भी वो टीकाकरण अपना करा सकते हैं?
टीकाकरण अवश्य करा सकते हैं मगर उसमें फिर ये न घबराएँ वो कि ये सर्दी जुकाम मुझे टीकाकरण की वजह से हो गया है। जो कोई गंभीर है उसको नहीं कराना चाहिए क्योंकि उसको कोई कॉम्प्लिकेशन हो सकती है तो वो कंफ्यूजन फैल जाएगा।
बिल्कुल।
मगर हल्की फुल्की बीमारी है तो उसमें टीकाकरण में आप देरी ना करें। टीकाकरण तो जितनी जल्दी हो सके वो बहुत श्रेयस्कर है आपको बचाएगा समाज को बचाएगा।
बिल्कुल। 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 सिंह साहब, आप भी बताइए इस बारे में कि किन लोगों का टीकाकरण मतलब नहीं करते हैं आप लोग, क्या कोई कंडीशन है कि सभी का टीकाकरण होगा? आप अगर कभी-कभी कुछ लोग सोच रहे हैं कि हम कोविड से ग्रसित हो गए हैं, अब हम टीकाकरण इसी बीच करवा ले अपना तो बेहतर होगा।
क्या उन लोगों को भी लग रहा है टीका?
ना विकास जी, नहीं विकास जी, अभी तो हम लोग जो लोग कोरोना पॉजिटिव पिछले बार हो चुके हैं उनको भी हम लोग वैक्सीनेट कर रहे हैं और उनको वैक्सीनेशन की ज़रूरत भी है, क्योंकि उनको अंदर कितनी इम्यूनोग्लोबुलिन आईजीजी बनी है हमें पता नहीं है, और किसी में कम किसी में, में ज़्यादा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और इम्यूनोग्लोबुलिन चेक करने का जो कास्ट आता है वो हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ के करीब आता है। तो जितने में आप उसका जांच कराओगे उससे कम दाम में आपका का दोबारा वैक्सीनेशन हो जाएगा। तो बेहतर है आप वैक्सीनेशन जरूर कराओ। ये नहीं सोचो कि हम पहले कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं तो फिर कराने की जरूरत नहीं है, ये गलतफहमी पालने की जरूरत नहीं है। और
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। डॉक्टर राजू जी अलग अलग व्यक्ति अलग अलग प्रभाव होता है अलग अलग शारीरिक क्षमता होती है। आमतौर पर लोग देखते हैं दूसरा ऐसा कर रहा है, वो देख के कुछ ना करें, ये जरूरी होता है, लोगों को समझना चाहिए इस चीज को।
हाँ नहीं, बिल्कुल देख के नहीं करें, समझें हर चीज को। ये समय समझने का है और समझदारी से काम करने का है।
जी
समाज में जो लोग नहीं समझ पा रहे हैं उनको समझाने का भी है।
जी
तो इसमें समाज की पूरी भागीदारी होनी चाहिए। हमें अपना सामाजिक दायित्व पूरा करना है, तभी हम इस लड़ाई को बहुत अच्छी तरह से जीत जाएंगे।
जी बिल्कुल बिल्कुल, सभी लोगों को अपना सामाजिक दायित्व तो पूरा करना होगा।
पूरा।
इस संक्रमण की गति पर तभी नियंत्रण लग सकता है और साथ में आप लोगों को टीकाकरण कराना होगा। जिसकी बारी आई है वो अपना जाकर टीकाकरण करा जरूर ले, अवश्य करा ले। इस महत्वपूर्ण चर्चा में आप लोगों ने भाग लिया, उसके आप लिए आप लोगों का बहुत बहुत आभार। और इस चीज के साथ, इस उम्मीद के साथ आप लोगों से कि जब तक टीकाकरण नहीं होता है, टीकाकरण के बाद भी आप लोग सावधानी बरतें, मास्क लगाए रहें, उचित दूरी बनाए रहें और बिल्कुल सैनिटाइजर का प्रयोग करें, साबुन पानी का प्रयोग करें, हाथ धुलते रहें, सुरक्षित रहें। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। नमस्कार।